बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। मेरे नए आने वाले सब्सक्राइबर को वेलकम, मेरे पुराने सब्सक्राइबर को तो वेलकम ही वेलकम है। आज मैं आपसे हाथ मज़ेदार सी चाइनीज़ रेसिपी शेयर करने लगी हूँ, Chicken Shashlik with Gravy के साथ friedrice। और बहुत मज़ेदार सी बनकर तैयार हो जाती है। तो इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। तो मैंने बना लिया है चिकन बोनलेस 200 ग्राम जितना, और इसको मैं क्यूब्स में काट लिया था। इसमें मैं डाल रही हूँ नमक टू टेस्ट, हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक ऐड करा था। काली मिर्चों का पाउडर भी मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून ही ऐड किया है। काली मिर्चों का पाउडर और नमक ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे red chilli powder one four teaspoon. अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप इस टाइम चिली फ्लेक्स ऐड करें, मेरे पास नहीं थी तो मैंने चिली पाउडर ही ऐड कर दिया है इसमें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ विनीगर, सफ़ेद सिरका दो टेबल स्पून जितना। सिरका ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी सोया सॉस। सोया सॉस भी हम टू टेबल स्पून ही इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे hot sauce one teaspoon, one tablespoon, और इसको अच्छी तरह से मैरिनेट कर देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। इस तरह से मिक्स करेंगे और फिर इसको मैरिनेशन करने के लिए दस मिनट से कम टाइम में इसको पका लेंगे। अब इसको मैं इसको एक तरफ रख रही हूँ, दूसरी तरफ हम पैन लेंगे और पैन के अंदर हम डालेंगे ऑयल। ऑयल जो डालेंगे हम दो टेबल स्पून से भी कम ऑयल डालने के बाद चिकन को हम अच्छी तरह से सोटे करके पका लेंगे, ताकि जो कि चिकन का जो गल भी जाए और इसका जो कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाए, क्योंकि हमें इसको ग्रेवी में ऐड करना है। तो हम इस अच्छी तरह से इसको पका लूँगी मैं इस तरह से टर्न कर करके। टर्न करने के बाद इसको मैं ढक के भी पकाऊँगी तकरीबन दो से तीन मिनट, क्योंकि चिकन आपको मालूम है जल्दी से बन जाती है और क्यूब्स में बोनलेस कटी हुई चिकन तो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। रेसिपी पसंद आए तो फैमिली एंड फ्रेंड्स में लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। बेल आइकन को भी क्लिक कर लें, इससे नई आने वाली हर रेसिपी आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो अच्छी तरह से देखें, तेज़ आंच के अंदर मैं चिकन को भून रही हूँ। चिकन अपना पानी भी रिलीज़ कर रही है। अच्छी तरह से पकाएंगे इसको सब तरफ से और इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी मैं। आपको कैसी लगती हैं रेसिपीज़ चाइनीज़ आप बताना कमेंट्स में, और जो मेरी रेसिपी ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स में भी बताया करें कि किस तरह की आपको मेरी रेसिपीज़ लगती हैं। अच्छी तरह से देखें चिकन मैंने बन के तैयार कर ली है। जूसी सा चिकन है, ड्राई नहीं किया है बिल्कुल। इसको एक प्लेट में अलग से निकाल लिया है। अब दूसरी तरफ हम ग्रेवी ऐड करेंगे। तो ग्रेवी में मैं पैन, उसी पैन के अंदर दो टेबल स्पून जितना ऑयल ऐड करने के बाद गार्लिक चॉप्ड पिस लहसुन जो मैंने लिया था उसको चॉप कर लिया था और इसको फ्राई कर लेंगे लहसुन को।
हल्का सा कलर चेंज होने लगेगा इसके अंदर। तो इसके अंदर मैं बाकी की सॉसेस भी ऐड कर लूँगी, क्योंकि मैं मुझे बनाना है शाशलिक के साथ ग्रेवी। और जो शाशलिक की ग्रेवी होती है वो थोड़ी स्वीट एंड सॉर होती है। मैं इसमें डाल रही हूँ रेड चिली गार्लिक सॉस, जो केचप होता है वो वाला। तो मैंने इसमें ऐड करा है। अब इसके अंदर मैं हॉट सॉस ऐड कर रही हूँ one teaspoon. Hot sauce add करने के बाद इसमें मैं सोया सॉस ऐड करूँगी। दो टेबल स्पून जितना सोया सॉस ऐड करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी सिरका। आपके पास कुटी हुई मिर्च है तो कुटी हुई ऐड कर लें। मैंने रेड चिली पाउडर ऐड किया है इसके अंदर। ब्लैक पेपर भी ऐड कर दिया है हाफ़ टी स्पून जितना। और इसको अच्छी तरह से हम तेज़ आंच में पकाएंगे। हाफ़ टी स्पून नमक ऐड किया है। नमक थोड़ा आप एहतियात से इस्तेमाल करें क्योंकि नमक जो है सॉस में भी ऐड होता है। इसमें मैं डाला है थोड़ा सा पानी। पानी ऐड करने के बाद हम कॉर्नफ्लोर का एक मिक्सचर बनाएंगे। तो एक टेबल स्पून जितना मैंने कॉर्नफ्लोर लिया था उसको पानी में डिज़ोल्व करके इसमें मिक्स कर लिया है, क्योंकि ग्रेवी को जो है मुझे थोड़ा थिक करना है। अब इसमें मैंने हाफ कप पानी ऐड किया है ताकि इसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक हो जाए, मज़ेदार सी बन जाए। अगर आप चाहें तो पहले सॉस के साथ वेजिटेबल को सोटे कर लें, वरना हमें तो कच्ची थोड़ी सी वेजिटेबल्स अच्छी लगती हैं इसके अंदर। तो मैंने इसके अंदर अब ऐड की हैं वेजिटेबल्स में शिमला मिर्च के और साथ में टमाटर लिया था, उसको जो बीज होता है वो निकाल के साइड के मैंने चौक चंक्स कर लिए थे और प्याज, तीनों वेजिटेबल्स प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर ऐड करने के बाद मैंने इसमें चिकन ऐड किया है जो हमने तैयार किया था, और इसको ढक के पकाएंगे। दूसरी तरफ मैं फ्राइड राइस तैयार कर रही हूँ। तो मैंने इसमें तीन टेबल स्पून जितना ऑयल ऐड किया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक अंडा, क्योंकि फ्राइड राइस में अंडा होता है। अगर आप चाहें, फ्राइड राइस बहुत तरह के बनते हैं, आप जिस तरह से आपको अच्छा लगे वो आप बना सकती हैं। ये मेरी रेसिपी है। मैंने पहले भी फ्राइड राइस की रेसिपी आपसे काफ़ी बार शेयर कर चुकी हूँ, तो आप देख सकते हैं मेरी रेसिपी इसमें जाके। इसमें मैंने अंडा ऐड करने के बाद चुटकी सा नमक डाल के और उसको अच्छी तरह से अंडे को जल्दी से फ्राई कर लेंगे और अंडे को हम एक साइड में कर देंगे चम्मच की मदद से। अब इसमें मैं ऐड करूँगी कैप्सिकम चॉप की हुई, कैबेज ऐड की है चॉप की हुई, थोड़ी थोड़ी सी आप चावल के हिसाब से मैंने इसमें वेजिटेबल्स ऐड करी हैं थोड़ी थोड़ी सी। इसमें मैं फुल बॉइल्ड मेरे पास राइस हैं 200 ग्राम जितने मैंने इनको उबाल लिया था नमक डालने के बाद, और ये तैयार हो गए थे बिल्कुल। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चावल और इसमें मैं थोड़ी सी soya sauce, chilli sauce add करने के बाद इसको हम तेज़ आंच में सोटे कर लेंगे और ये जल्दी से हमारे बन के तैयार हो जाएंगे fried rice. Hot sauce add की है मैंने इसमें। अब मैं इसमें ऐड करूँगी विनीगर, एक टीस्पून जितना सिरका भी ऐड करा है मैंने।
और इसमें मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर, काली मिर्च और नमक हस्ब ज़ायका, क्योंकि चावल उबालते टाइम भी मैंने इसमें नमक ऐड किया था, इसलिए ध्यान से ही नमक ऐड करना है। और तेज़ आंच में इसको हम सोटे करके इस तरह से पका लेंगे। अगर इसका आपके पास हरा प्याज है तो आप हरा प्याज भी ऐड कर सकते हैं। वैसे आप अब मैं इसको करूँगी डिश आउट। और मज़ेदार से देखें शाशलिक की चिकन विद ग्रेवी मज़ेदार से तैयार हो गई है, थिक सी हमारी बन के। और इसको हम एक प्लेटर में सर्व करेंगे चावल के साथ। और मैंने डिश आउट कर ली है, मज़ेदार सी रेसिपी बन के तैयार हो गई है। आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। फिर लौट कर आऊँगी मज़ेदार और नई रेसिपी के साथ। रेसिपी देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Home made is the best.